सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Realme 12 Plus 5G phone में इन डिस्प्ले fingerprint animation के बारे में। फाइनली दोस्तों इन डिस्प्ले fingerprint animation को कैसे आप लोग को चेंज करना है मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं डिटेल के साथ। यहां पर मेरे पास कुछ एनिमेशन है। अब जैसे कि मेरा फोन लॉक नहीं है तो यहाँ पर कोई भी fingerprint animation नहीं आ रहा। जैसे कि मैंने फोन को लॉक किया और fingerprint animation आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इस प्रकार का, जो कि देखने में इंटरेस्टिंग लगता है। ऐसे ही fingerprint animation और भी हम आप लोग को बताने वाला हूं यहाँ पर, जो कि ढेर सारे fingerprint animation आप लोग अपने फोन में ऐड कर पाओगे Realme के 12 Plus 5G phone में। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को इसी के बारे में डिटेल के साथ बता रहा हूँ। फाइनली अगर आप लोग अपने फोन के सेटिंग के अंदर जाकर चेकआउट करते हो तो वहां पर आप लोग को पुराना fingerprint animation देखने को मिल जाता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोग को न्यू fingerprint animation के बारे में बताऊंगा, जो कि यहाँ पर आप लोग चेंज कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग को इसी के बारे में डिटेल के साथ बता रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। अब दोस्तों अगर आप लोग Realme का 12 Plus 5G phone use करो, उसमें अगर आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट को यहां पर लगाते हो एंड उसके साथ में आप लोग fingerprint animation जो होता है उसे चेंज करना चाहते हो तो यहां पर आप लोग कर नहीं पाते हो। लेकिन आप अपने फोन के सेटिंग के अंदर आ जाते हो। यहां पर जैसे ही अब सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है वॉलपेपर स्टाइल का, यहां पर आप लोग क्लिक करते हो। उसके बाद यहां पर आने के बाद नीचे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है यहां पर fingerprint animation का, जो कि यहां पर आपको देखने को मिल जाता है fingerprint animation का। यहां पर आप जैसे ही क्लिक करते हो यहां पर आपको fingerprint animation जो कि 5 से 7 fingerprint animation देखने को मिलते हैं। ये जो फिंगरप्रिंट आप लोगों को कलर पॉइंट नहीं मिलता है, इसमें आप लोग को अलग अलग तरीके का मिल जाता है, लेकिन यहां पर आपको पुराना ही देखने को मिलता है, जो कि मैं आप लोग को इस वीडियो में बता रहा हूं। न्यू fingerprint animation change करके आपको दिखाऊंगा, जो कि 101% वर्किंग है, जो कि आपको मैंने डेमो दिखा भी दिया है। और यहां पर आप लोग को ढेर सारे फिंगरप्रिंट ऐड करने का तरीका बताने वाला हूं। तो यहां पे आप लोग Realme का 12 Plus 5G phone में न्यू fingerprint animation को चेंज कर पाओगे, यहां पर आपको चलकर बताता हूं। तो यहां पर आप लोग को चलकर दिखाता हूं कैसे आप लोग को करना है। इसके लिए फाइनली दोस्तों आपको fingerprint animation app एक होगा, उस ऐप का मैंने लिंक को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप लोग जाकर डाउनलोड कर लेना। एंड इस ऐप के जरिए आप लोग ढेर सारे fingerprint animation को अप्लाई कर पाओगे, जो कि इस प्रकार का है। यहां पर मैंने अप्लाई कर रखा है, जो कि देखने में इंटरेस्टिंग लगता है। अब ये ऐप को जब आप लोग यूज करोगे तो कुछ ही अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाता है, कुछ इनेबल करने का तरीका भी जानना पड़ता है आप लोगों को। तो यहाँ पर आप लोग इनेबल करने का तरीका मैं बता दूंगा कैसे करना है। लेकिन यहाँ पर आपको इस तरीके का ऐप मिलेगा, जो कि यहाँ पर आप लोग नए नए fingerprint animation इसके अंदर ऐड कर पाओगे। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने अपने फोन में अप्लाई कर रखा है, यहाँ पर दिख रहा है मेरे फोन में। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो कि एनिमेशन है इसके अंदर ढेर सारे, यहाँ पर जो भी एनिमेशन अगर आप लोग अपने Realme का 12 Plus 5G phone में अप्लाई करना चाहोगे यहाँ पर मिलेंगे।
अगर आप लोग ऐसा है fingerprint animation लगाना चाहते हो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस तरीके का है। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो कि ढेर सारे fingerprint animation मिलते हैं। एंड अगर आप लोग एनिमेशन वाले ऑप्शन पे जाते हो तो यहाँ पर आप लोग को अलग अलग तरीके का fingerprint animation मिल जाता है। अब दोस्तों क्या है कि ये fingerprint animation अगर आप लोग अपने फोन में यूज करना चाहोगे तो हंड्रेड वन परसेंट यूज कर पाओगे। अब जैसे कि ये वाला है, अब ये वाला फिंगरप्रिंट हमने अप्लाई करना चाहते हैं, अब इसके साथ हम कोई सा भी वॉलपेपर को हम लगा लेंगे। अब जैसे कि दोस्तों ये वाला फिंगरप्रिंट अप्लाई करने जा रहे हैं तो इसी वॉलपेपर पे हम लगाएंगे जो कि देखने में इंटरेस्टिंग लगे। और इस जैसे ही अप्लाई करने जाओगे तो आपके पास एक ऐड आएगा, तो ऐड को आपको स्किप कर लेना है, जो कि स्किप करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर स्किप फिर से एक बार और आप लोगों को कर लेना है, यहाँ पर आपको स्किप करने का मिल जाएगा। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको वेट करना एंड यहाँ पर स्किप कर लेना है। दोबारा तीन बार इसे स्किप किया जाता है, जो कि यहाँ पर आपको स्किप कर लेना है। अब यहाँ पर आपको चूज करने के बाद डाउनलोड होगा एंड डाउनलोड होने के बाद आपको कुछ नहीं करना। फाइनली दोस्तों यहाँ पर आपको रेशियो को सेट कर लेना है, जो कि यहाँ पर साइज को थोड़ा बड़ा या छोटा कर लेना है। और यहाँ पर आपको टाइमिंग पचहत्तर पर रख लेना सेट करके, और यहाँ पर आपको से, सेव कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। एंड सेव कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद दोस्तों इस तरीके से आपका कुछ सेकेंड के बाद सेट नाउ का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपको वेट करना है एंड उसके बाद आपके फोन में सेट नाउ का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर सेट नाउ का ऑप्शन आ चुका है, क्लिक करना है एंड फिर से आपके पास एक ऐड आएगा, जो कि यहाँ पर ऐड आते हैं, जो कि फ्री ऐप है, कोई भी पैसा कोई चार्ज नहीं लगता, तो फ्री ऐप में ऐड आ जाता है। तो स्किप करना है और स्किप करने का तीन बार ऑप्शन इसमें मिलता है, तो तीन बार में आप लोग स्किप कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको स्किप कर लेना है यहाँ से, और तीसरा बार एक बार और आपको स्किप करने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप लोग को स्किप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अप्लाई now पे क्लिक करना है एंड ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सक्सेसफुल सेट हो जाएगा। आपको चूज करने का ऑप्शन आएगा होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन का, तो वहां पर आप लोग चूज करके सेट कर लोगे। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फोन को लॉक करना है, जो कि मैं लॉक करके दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा मैंने लॉक किया और यहाँ पर आपको fingerprint animation देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस तरीके का fingerprint animation है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, जो कि इंटरेस्टिंग fingerprint animation है। आप लोग अपने रियलमी के 12 Plus 5G phone में यहाँ पर यूज कर पाओगे, जो कि इस तरीके का आप लोग को देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके का fingerprint animation अगर आप लोग अपने फोन में यूज करना चाहते हो, अगर आप लोग के पास रियलमी का 12 Plus 5G phone है तो यहाँ पर आप लोग यूज कर पाओगे, जो कि हंड्रेड वन परसेंट वर्किंग है। ये ट्रिक्स आप लोग को बता रहा हूं, जो कि एंड स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर आप लोग को चल के दिखाता हूं। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर के अंदर आ जाना है और यहाँ पर आपको fingerprint animation सर्च कर लेना है, जो कि सर्च बार पे आपको सर्च करना है fingerprint animation. यहाँ पर fingerprint animation लिखना है, जो कि fingerprint animation आपको लिख कर एंड डाउनलोड कर लेना है आपको, जो कि मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा हूं, जो कि मैंने मेरे फोन में पहले से डाउनलोड कर रखा है। जो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सर्च करना है और fingerprint animation आपको मिल जाएगा। जैसे सर्च करोगे यहाँ पर ये वाला ऐप मिल जाएगा, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, जो कि डाउनलोड करने के बाद आपको अनइंस्टॉल करके मैं एक बार फिर से इनेबल करके दिखाता हूँ। मैंने अनइंस्टॉल कर दिया है। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों इसे आप लोग को डाउन पे लगाना है एंड डाउनलोड पे लगाने के बाद आपके फोन में ऐप डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ओपन करना है, जो कि मैंने फोन में अपने हटा दिया है और यहाँ पर हमारे फोन में कोई भी fingerprint animation नहीं लगा है।
तो जैसे कि दोस्तों मेरे फोन में डाउनलोड हो रहा है, अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कोई भी वॉलपेपर वॉलपेपर में कोई भी fingerprint animation नहीं लगा है। अब जैसे कि ये ऐप हमारे फोन में डाउनलोड होने के बाद एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग इसे चेंज कर सकते हो एंड इसे इनेबल कर सकते हो। इसके अंदर से ढेर सारे fingerprint animation को अप्लाई कर सकते हो, जो कि नेट का स्लो हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग का देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड नहीं हो रहा, लेकिन जैसे ही नेट फास्ट होगा आपका यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर छब्बीस एमबी का ऐप है, जल्द ही आपके फोन में डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, मेरे फोन में डाउनलोड हो रहा है, आपको यहाँ पर इनेबल करके दिखाऊंगा। एंड fingerprint animation को तो मैंने ऐड करके दिखा दिया कैसे ऐड करना है एंड कैसे अप्लाई करना है, लेकिन आप लोग शुरू से देखोगे तब जाकर आप लोग को समझ में आ जाएगा। यहाँ पर मेरे फोन में इंस्टॉल हो रहा है, ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद हमारे फोन में इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ओपन होने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर क्या करना है, आपको वेट करना है कुछ सेकेंड एंड जब तक यहाँ पर आप लोग वेट करते हो यहाँ पर देखने को इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। अब क्या दोस्तों यहाँ पर जैसे ही एप्लीकेशन ओपन होगा आपके फोन में ऐड आ सकता है, अदरवाइज ऐड नहीं भी आ सकता। तो यहाँ पर ओपन होने में थोड़ा टाइम लग जाता है, तब तक के लिए यहाँ पर हम वेट कर लेते हैं, जो कि यहाँ पर ओपन होने में टाइम तो लगता ही है, जो भी एप्लीकेशन आप लोग यूज करते हो। जैसे ओपन होगा यहाँ पर आपके पास गेट स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है एंड आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद दोस्तों आपके पास एक ऐड आ जाएगा, ऐड को आपको स्किप कर लेना है। यहाँ से स्किप करने का ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है, जो कि मैं स्किप करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर स्किप करने का ऑप्शन मिल जाता है, उसके बाद दूसरा बार भी स्किप करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको स्किप कर लेना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टाइम लेगा, यहाँ पर अलाउ पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे। इस तरीके से आप लोग को अप्लाई करना है एंड एनेबल करना है और यहाँ पर आपको एनिमेशन मिल जाएंगे। एनिमेशन कोई सा भी आपको चाहिए अपने हिसाब से आप लोग कस्टमाइज करके लगा पाओगे Realme के 12 Plus 5G phone में। एंड अगर आप लोग को ये वाला एनिमेशन चाहिए तो यहाँ पर आप लोग ये वाला लगा सकते हो एंड क्लिक करोगे एंड इसमें से आप लोग कोई सा भी वॉलपेपर ले सकते हो, जो भी वॉलपेपर आपको बेटर लगता है। मैं ये वाला वॉलपेपर ले लेता हूँ एंड यहाँ पर आपका डाउनलोड हो जाएगा। एंड जैसे डाउनलोड होता है उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, टाइमिंग देखना है, यहाँ पर आपको फुल कर लेना है। यहाँ पर हंड्रेड या पचहत्तर रख लेना आप लोग को, यहाँ पर आपको पचहत्तर रखना है, यहाँ पर आपको सेवेंटी फाइव रख लेना है, जो कि आपको रखना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर जब तक आप लोग रखो नहीं तब तक आपका ये सेट नहीं होगा। यहाँ पर मैंने रख दिया सेवेंटी फाइव, यहाँ पर रखूंगा, आप लोग को दिखा देता हूँ। सेटिंग करने में थोड़ा टाइम लग जाता है दोस्तों। यहाँ पर सेवेंटी एट रख दिया है मैंने, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना। एंड यहाँ पर आपका जो कि साइज देख सकते हो ज़्यादा कुछ हो चुका है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा से लाना है, यहाँ पर आपको यहाँ पर करना है सेवेंटी फोर रख दिया मैंने। सेट कंटिन्यू पे क्लिक करना है, सेव कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेव कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस आएगा। कुछ सेकंड चलेंगे एंड सेकंड को यहाँ पर आपको वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आपका सेकंड चलने के बाद सेट now का ऑप्शन आएगा। जिस तरीके से आप लोग को अप्लाई करके दिखाता है उसी तरीके से आपको अप्लाई करना है। सेट now पे क्लिक करना है एंड ऐड आ जाएगा। ऐड को आपको स्किप कर लेना है यहाँ से, जो कि ऐड स्किप करने का ऑप्शन मिल जाएगा इसके अंदर।
ये ऐप जो कि फ्री है तो इसमें ऐड आता ही रहता है और स्किप कर लेना है। यहाँ पर फिर से आपको स्किप करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर स्किप करने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर स्किप कर लेना है और यहाँ पर हमने स्किप पे क्लिक किया, जो कि यहाँ पर सही तरीके से आपको क्लिक करना है, तभी जाकर आपको स्किप कर पाओगे। तो यहाँ पर स्किप करने के बाद आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, अप्लाई नाउ पे। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अलाउ कर लेना है। एंड उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर मिल जाएगा apply home screen lock screen पे क्लिक करके एंड सक्सेसफुल हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट एनिमेशन कुछ इस प्रकार का काम करेगा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस तरीके का। तो आप लोग देख सकते हो इस तरीके का फिंगरप्रिंट एनिमेशन आप लोग अपने Realme के 12 Plus 5G phone में लगा सकते हो। फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के एंड प्रेस करना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।